हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 2 नवंबर 2020 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, PAI इंडेक्स के अनुसार लार्जर स्टेट्स की कैटेगरी में इंडिया का बेस्ट गवर्न स्टेट कौन सा है? तो लार्जर स्टेट्स की कैटेगरी में इंडिया का बेस्ट गवर्न स्टेट है केरल। कौन सा है? Kerala. Recently public affair centre द्वारा पब्लिक अफेयर इंडेक्स जारी किया गया, उसमें लार्जर स्टेट्स की कैटेगरी में केरल इंडिया का बेस्ट गवर्न स्टेट है। स्मॉलर स्टेट्स की कैटेगरी में गोवा इंडिया का बेस्ट गवर्न स्टेट है। वहीं यूनियन टेरिटरी की कैटेगरी में चंडीगढ़ इंडिया का बेस्ट गवर्न स्टेट है। ये तीन हो गए आपके बेस्ट गवर्न स्टेट। वर्स्ट यानी सबसे खराब प्रशासन कहाँ पे है? तो सबसे खराब प्रशासन है लार्जर स्टेट्स की कैटेगरी में उत्तर प्रदेश में, और स्मॉलर स्टेट्स की कैटेगरी में कहाँ पे है? तो मणिपुर में। ये आप देखिएगा, लार्जर स्टेट्स की कैटेगरी बहुत इंपॉर्टेंट है। केरल में सबसे बेहतर प्रशासन यानी गवर्नेंस है और उत्तर प्रदेश में सबसे खराब गवर्नेंस है। इसको पब्लिक अफेयर सेंटर द्वारा रिलीज किया गया है, पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2020। देखिए, ये जो पब्लिक अफेयर सेंटर की कमेटी बनाई गई थी जिसने ये इंडेक्स रिलीज किया है, उसको बनाया था के सिवान ने, जो कि इसरो के चेयरपर्सन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जस्टिस बंसीलाल भट्ट, जो कि वर्तमान में NCLAT national company law appellate tribunal के चेयरपर्सन हैं, आपको बताना है इनका टर्म कितने समय के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। तो ये हैं बंसीलाल भट्ट, इनका टर्म NCLAT chairperson के तौर पर 31 दिसंबर 2020 के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। रिसेंटली कैबिनेट कमेटी ने ये डिसीजन लिया। ये जो बंसीलाल भट्ट हैं, इनको मार्च 2020 में, कब? मार्च 2020 में NCLAT का चेयरपर्सन बनाया गया था 3 महीने के लिए। तब से लेकर अब तक इनका टर्म कई बार एक्सटेंड किया जा चुका है और एक बार फिर से ये कहा गया है कि 31 दिसंबर 2020 तक बंसीलाल भट्ट NCLAT के चेयरपर्सन बने रहेंगे। जो ये NCLAT है, इसको कंपनी लॉ एक्ट 2013 के द्वारा 2016 में स्थापित किया गया था। इसके फर्स्ट चेयरपर्सन कौन थे? M J Mukhopadhyay. National company law appellate tribunal में मैक्सिमम 11 मेंबर हो सकते हैं, यहाँ पे देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोफिया जो कि एक एयरबॉर्न ऑब्जर्वेटरी है, रिसेंटली इसके द्वारा मून की सरफेस पर वाटर ट्रेसेस फाउंड किए गए हैं। आपको बताना है सोफिया को नासा और किस कंट्री द्वारा ज्वाइंटली लॉन्च किया गया था? तो सोफिया को नासा और जर्मनी, जर्मनी की स्पेस एजेंसी और नासा ने मिलकर सोफिया को लॉन्च किया था। ये एक एयरबॉर्न ऑब्जर्वेटरी है। सोफिया का फुल फॉर्म क्या है? Stratospheric observatory for infrared astronomy. तो आप समझ सकते हैं कि ये स्ट्रेटोस्फीयर में होगी, यानी समताप मंडल में। देखिए सोफिया रिसेंटली इसने मून के क्लेवियस, क्लेवियस क्रेटर पर वाटर ट्रेसेस पाए हैं। इंडिया पहले ही कंफर्म कर चुका था कि मून पर वाटर है, अब सोफिया ने भी कंफर्म कर दिया है। इसको नासा और जर्मनी द्वारा ज्वाइंटली डेवलप किया गया था सोफिया एयरबॉर्न ऑब्जर्वेटरी को। नासा की बात करें, national aeronautics and space administration.
1958 में स्थापना की गई थी किसके द्वारा? ड्वाइट डी आइजनहावर के द्वारा। वर्तमान में इसके डायरेक्टर कौन है? जिम ब्रिडेस्टाइन। नासा का हेडक्वार्टर कहाँ है? वॉशिंगटन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मर्चेंट्स यानी व्यापारियों के लिए डिजिटल गोल्ड प्रोडक्ट प्लेटफॉर्म किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो रिसेंटली व्यापारियों के लिए यानी मर्चेंट्स के लिए digital gold product platform launch किया गया है भारत पे। भारत पे द्वारा सेफ गोल्ड, सेफ गोल्ड नाम की फर्म के साथ टाई अप किया गया है, जिसके द्वारा एक digital gold product platform launch किया गया है। इस प्लेटफॉर्म का पर्पस क्या है? देखिए, जो मर्चेंट्स होते हैं, जो गोल्ड मर्चेंट्स होते हैं, वो 24 कैरेट का गोल्ड अब भारत पे के प्लेटफॉर्म से मात्र टोकन मनी को देकर परचेज कर सकते हैं। यानी टोकन मनी देकर आप परचेज कर लीजिए और जब आपको गोल्ड की डिलीवरी हो जाए तो आप पूरा पेमेंट कर सकते हैं। ये जो डिजिटल गोल्ड प्रोडक्ट प्लेटफॉर्म है अभी सिर्फ 24 कैरेट गोल्ड के लिए ही प्रोवाइड किया जाएगा। फ्यूचर में देखते हैं क्या करेंगे। भारत पे की बात करें तो इसके सीईओ का नाम याद रखिएगा, अश्नीर ग्रोवर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फेमस पर्सनालिटीज़ हैं, रिसेंटली इनका निधन हो गया है। पहले हमारे डेनियल मिनाकर, ये देखिए ये हैं डेनियल मिनाकर, ये यूएस से बिलोंग करते हैं, जाने माने ऑथर यानी राइटर हैं। आपको याद होगा रैंडम हाउस पब्लिकेशन, उसके ये चीफ एडिटर भी रहे थे डेनियल मिनाकर, रिसेंटली इनका निधन हो गया। दूसरे कौन है? मेसुत यिलमाज, ये हैं मेसुत यिलमाज, ये तुर्की के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं, former prime minister of Turkey तीन बार रह चुके थे मेसुत यिलमाज, रिसेंटली इनका भी निधन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पीएम मोदी द्वारा रिसेंटली आरंभ का कौन सा एडिशन लॉन्च किया गया है? तो रिसेंटली पीएम मोदी द्वारा आरंभ का सेकेंड एडिशन लॉन्च कर दिया गया है। आरंभ है क्या? आरंभ जो इंडियन सिविल सर्विसेज होते हैं उनके लिए इंटीग्रेटेड फाउंडेशन कोर्स है आरंभ। 2019 में फर्स्ट एडिशन लॉन्च किया गया था, अब 2020 में सेकेंड एडिशन लॉन्च किया गया है 31 अक्टूबर को, जिस दिन हमारा नेशनल यूनिटी डे होता है उस दिन। पीएम मोदी ने ये आरंभ इनिशिएटिव लॉन्च किया था इंडियन सिविल सर्वेंट्स के लिए। पर्पस था 5 थीमेटिक एरियाज में प्रेजेंटेशन प्रोवाइड करवाना, यानी कि कुछ 5 थीमेटिक एरियाज दिए जाते हैं इंडियन सिविल सर्वेंट्स को और उसमें इनको प्रेजेंटेशन प्रिपेयर करना होता है। तो इसके लिए आरंभ इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था पीएम मोदी द्वारा। 2019 में फर्स्ट एडिशन था और इस बार इसका सेकंड एडिशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड वेगन डे ये किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष फर्स्ट नवंबर को। कब? फर्स्ट नवंबर को वर्ल्ड वेगन डे ऑब्जर्व किया जाता है। वेगन मतलब देखिए, कुछ लोग नॉन वेजिटेरियन होते हैं जो मीट वगैरह खाते हैं, कुछ लोग वेजिटेरियन होते हैं जो मीट नहीं खाते हैं, कुछ लोग इतने ज़्यादा वेजिटेरियन होते हैं जो डेयरी प्रोजेक्ट, जो डेयरी प्रोडक्ट होते हैं उनका भी सेवन नहीं करते हैं, यानी उनको भी नहीं खाते हैं।
तो जो लोग ऐसे वेजिटेरियन होते हैं कि डेयरी प्रोडक्ट भी ना खाएं उनको कहते हैं वेगन। तो उनकी याद में वर्ल्ड वेगन डे ऑब्जर्व किया जाता है। अच्छा, फर्स्ट नवंबर को ही क्यों ऑब्जर्व किया जाता है? क्योंकि फर्स्ट नवंबर 1944 के आसपास यूके में वेगन सोसाइटी की स्थापना हुई थी, इसलिए। तो आप याद रखिएगा वर्ल्ड वेगन डे फर्स्ट नवंबर को ऑब्जर्व किया जाता है। थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को नेशनल यूनिटी डे था और वर्ल्ड सिटीज डे था, ये दोनों थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमपी के पन्ना टाइगर रिजर्व के शामिल होने के बाद अब इंडिया में टोटल कितने यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व हैं? तो अब इंडिया में टोटल ट्वेल्व, कितने? बारह बायोस्फीयर रिजर्व हैं। रिसेंटली एमपी यानी मध्य प्रदेश के पन्ना टाइगर रिजर्व को यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व का स्टेटस प्रोवाइड किया गया है। तो आप ये भी याद रखिएगा, पन्ना टाइगर रिजर्व एमपी में है जिसको यूनेस्को के बायोस्फीयर रिजर्व का स्टेटस प्रोवाइड किया गया है। जिसके बाद इंडिया में टोटल कितने हो गए हैं? ट्वेल्व यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व हो गए हैं। हालांकि ऐसे देखा जाए इंडिया में तो अठारह के आसपास हैं, लेकिन यूनेस्को द्वारा ऑथराइज कितने हैं? ट्वेल्व। जो ये पन्ना टाइगर रिजर्व है ये एमपी का थर्ड यानी तीसरा टाइगर नेशनल पार्क है जिसको यूनेस्को बायोस्फीयर रिजर्व लिस्ट में शामिल किया गया है। इसके पहले पचम जो आपका पचमढ़ी है और सतपुड़ा ये पहले से शामिल है, अब हो गया Panna tiger reserve. UNESCO biosphere reserve list, इसको यूनेस्को के वर्ल्ड नेटवर्क ऑफ बायोस्फीयर के तहत शामिल किया गया है। यूनेस्को की बात करें, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, 1945 में स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका पेरिस में है। हेड कौन है इसके? तो हेड हैं ऑड्रे अजोले। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रिसेंटली किसके द्वारा प्रोजेक्ट परिवर्तन के अंतर्गत टेक महिंद्रा के साथ 400 करोड़ का एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया है? तो recently H A L Hindustan Aeronautics Limited द्वारा टेक महिंद्रा के साथ 400 करोड़ का एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया है अपने प्रोजेक्ट परिवर्तन के लिए। देखिए, एच ए एल द्वारा एक प्रोजेक्ट परिवर्तन लॉन्च किया गया था। इसके तहत जितनी भी एच ए एल द्वारा चीज़ें बनाई जा रही हैं उसमें बेहतर से बेहतर टेक्नोलॉजी का यूज़ कैसे किया जाए, इसके लिए इसने टेक महिंद्रा के साथ 400 करोड़ का कॉन्ट्रैक्ट किया है। तो प्रोजेक्ट परिवर्तन किसका है? एच ए एल का। प्रोजेक्ट परिवर्तन के लिए 400 करोड़ का एग्रीमेंट किसके साथ किया गया है? टेक महिंद्रा के साथ। ये जो टेक महिंद्रा के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया है ये नाइन ईयर्स के लिए है, नाइन ईयर्स के लिए है, आप याद रखिएगा। एच ए एल की बात करें, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड 1940 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका बेंगलुरु में है और इसके C M D, chairman and managing director कौन है? तो आर माधवन इसके सी एम डी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी सैनिक स्कूलों में 27% ओबीसी रिजर्वेशन किस एकेडमिक ईयर से लागू हो जाएगा? तो अभी तक सैनिक स्कूल जितने थे उसमें ओबीसी के लिए रिजर्वेशन नहीं दिया जाता था या फिर कम दिया जाता था। अब 27% रिजर्वेशन इंप्लीमेंट हो जाएगा 2021-2022 एकेडमिक ईयर से, यानी आने वाले जो एकेडमिक ईयर हैं उनसे सभी सैनिक स्कूलों में 27% ओबीसी रिजर्वेशन दिया जाएगा। इसके पहले या तो रिजर्वेशन नहीं था कई में या फिर कम था। तो आप ये देखिएगा, अब 27% ओबीसी रिजर्वेशन सभी सैनिक स्कूलों में लागू हो जाएगा financial year 2021, sorry financial year नहीं, एकेडमिक ईयर 2022 से।
अब बात करते हैं सैनिक स्कूल की, तो आप सभी को पता है डिफेंस मिनिस्ट्री द्वारा सैनिक स्कूल रन किए जाते हैं। इंडिया में इस समय 33, कितने? 33 सैनिक स्कूल हैं, तो आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दिवाली के इवेंट को देखते हुए किसके द्वारा मसलिन फैब्रिक मास्क लॉन्च किया गया है? मसलिन मतलब मलमल का, तो रिसेंटली मलमल का मास्क लॉन्च किया गया है KVIC, Khadi and village industries commission ने रिसेंटली दिवाली के इवेंट को ध्यान में रखते हुए मलमल का फैब्रिक मास्क अनाउंस किया है। ये देखिए, ये है वो मास्क, हैप्पी दिवाली लिखा हुआ देख पा रहे हैं आप, इसको लॉन्च किया गया है KVIC द्वारा। दिवाली के दौरान आप सभी को पता है पॉल्यूशन बढ़ जाता है, जिसको देखते हुए मलमल का मास्क लॉन्च किया गया है KVIC द्वारा। 2 लेयर मास्क है ये, और कॉस्ट भी काफ़ी कम है, लगभग 75 रुपीज़ के आसपास इसकी कॉस्ट होगी। KVIC की बात करें, Khadi and village industries commission, 1956 में इसका एक्ट पास हुआ था। उसी एक्ट के द्वारा अप्रैल 1957 में KVIC की स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर मुंबई में है। चेयरपर्सन कौन है? विनय कुमार सक्सेना। और आप याद रखिएगा KVIC ministry of micro small medium enterprises के तहत आता है। मिनिस्टर है नितिन गडकरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालाबार 2020 एक्सरसाइज का फर्स्ट फेज किस इंडियन सिटी के कोस्ट पर स्टार्ट कर दिया गया है? तो रिसेंटली मालाबार एक्सरसाइज कंडक्ट की जा रही है इंडिया, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया के बीच, यानी चार कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट कर रही हैं। रिसेंटली विशाखापट्टनम, कहाँ पे? विशाखापट्टनम के कोस्ट पर मालाबार एक्सरसाइज का फर्स्ट फेज स्टार्ट कर दिया गया है। 3 नवंबर से लेकर 6 यानी 3 टू 6 नवंबर के आसपास ये रन किया जाएगा। अभी ये विशाखापट्टनम के कोस्ट पर हो रहा है, यानी कि बे ऑफ बंगाल में। बाद में जो इसका सेकंड फेज है वो होकर जाएगा आपका अरब सागर में, अरब सागर में सेकंड फेज ऑर्गेनाइज होगा। तो आप देखिएगा मालाबार नेवल एक्सरसाइज अभी तक सिर्फ 3 कंट्रीज इसमें पार्टिसिपेट करती थी, इंडिया, यूएसए, जापान। इस बार जो 2020 की ये मालाबार नेवल एक्सरसाइज है, इसमें ऑस्ट्रेलिया भी पार्टिसिपेट कर रहा है, यानी टोटल 4 कंट्रीज हो गई और ये 4 कंट्रीज क्वाड ग्रुप का भी मेंबर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली किस स्टेट गवर्नमेंट द्वारा अनाउंस किया गया है कि वो 8000 स्कूलों को मर्ज कर देगा? ये जो मर्जर किया जा रहा है ये नीति आयोग के साथ ई प्रोजेक्ट के तहत किया जा रहा है। तो रिसेंटली ओडिशा, ओडिशा गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि वो 8000 गवर्नमेंट स्कूल्स को मर्ज कर देगा। पर्पस क्या है? देखिए पर्पस ये है कि यहाँ पे जो ये 8000 स्कूल हैं, यहाँ पे एडमिशन यानी इनरोलमेंट काफ़ी कम है, 20 स्टूडेंट्स आ रहे हैं एक स्टू-, स्कूल में। तो इसको देखते हुए ओडिशा गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि वो 8000 स्कूलों का मर्जर कर देगा। नीति आयोग ने एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करने के लिए ये सात ई प्रोजेक्ट लॉन्च किया था। फुल फॉर्म है इसका sustainable action for transforming human capital in education. तो आप याद रखिएगा full form sustainable action for transforming human capital in education. इसके तहत एजुकेशन क्वालिटी को बेहतर करने के लिए नीति आयोग द्वारा 2017 में 3 स्टेट्स को सिलेक्ट किया गया था। उन 3 स्टेट्स में ओडिशा, एमपी और झारखंड थे। ये तीन स्टेट थे जिनको 2017 में नीति आयोग ने सेलेक्ट किया था साथ ई प्रोजेक्ट के लिए। अब उड़ीसा गवर्नमेंट द्वारा 8000 स्कूलों का मर्जर कर दिया गया है साथ ई प्रोजेक्ट के तहत। उड़ीसा की बात करें तो ये है मैप में उड़ीसा। सीएम कौन है? नवीन पटनायक। नवीन पटनायक को पेटा द्वारा हीरो टू एनिमल अवार्ड दिया गया था। गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। उड़ीसा में एशिया की लार्जेस्ट सॉल्ट वाटर लेक है जिसका नाम है चिल्का लेक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Recently NSO national statistical office द्वारा अक्टूबर दिसंबर 2019 के लिए पीएलएफएस सर्वे रिपोर्ट जारी की गई है। आपको बताना है क्वार्टरली बेसिस पर अर्बन पॉवर्टी रेट क्या था अक्टूबर दिसंबर 2019 के दौरान। तो recently PLFS periodic level four survey इस रिपोर्ट को रिलीज किया गया है एनएसओ नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। पहले इस रिपोर्ट को कौन पब्लिश करता था? NSSO national sample survey office. बाद में एनएसएसओ और सीएसओ को मर्ज कर दिया गया और एनएसओ बना दिया गया। अब इस रिपोर्ट को एनएसओ द्वारा पब्लिश किया जाता है। रिपोर्ट के अनुसार अक्टूबर दिसंबर 2019 के दौरान अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट रेट 7.9 परसेंट था। कितना? 7.9 परसेंट था, जो कि लास्ट ईयर के कंपैरिजन में 2 परसेंट कम हुआ था, यानी कि अनएम्प्लॉयमेंट डिक्रीज हुआ था। देखिए जो ये पीएलएफएस सर्वे रिपोर्ट है इसको अर्बन और रूरल एरियाज के लिए दोनों के लिए जारी किया जाता है। अर्बन के लिए क्वार्टरली बेसिस पे जारी किया जाता है और रूरल एरियाज के लिए ईयरली बेसिस पे जारी किया जाता है। आपको पता होना चाहिए जो ईयरली बेसिस पे जारी होता है वो rural areas and urban areas दोनों के लिए जारी किया जाता है और एनएसओ द्वारा जारी किया जाता है पीरियोडिक लेवल फोर सर्वे, जो कि ministry of statistics and programme implementation के तहत कार्य करता है। आप इतना याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्ल्ड की फर्स्ट साइंस टून बुक जिसका नाम है बाय बाय कोरोना बुक किसके द्वारा लॉन्च की गई है? तो वर्ल्ड की first science toon book launch की गई है आनंदीबेन पटेल। आनंदीबेन पटेल यूपी की और एमपी की गवर्नर हैं। इन्हीं के द्वारा विश्व की पहली science toon book bye bye corona launch की गई है। इस बाय बाय कोरोना बुक को लिखा किसने है? तो इस बाय बाय कोरोना बुक को लिखा है प्रदीप कुमार श्रीवास्तव, जो कि लखनऊ के सीडीआरआई में डायरेक्टर हैं। तो प्रदीप कुमार श्रीवास्तव ने बाय बाय कोरोना बुक लिखा है, जो कि वर्ल्ड की पहली साइंस टून बुक है। जैसे कार्टून बुक होती है वैसे साइंस टून बुक होती है, आप देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली कौन सी कंट्री विश्व में सबसे बड़ी प्लास्टिक पोल्यूटर कंट्री बनके उभरी है? तो विश्व में इस बार ही नहीं, पिछले कई बार से वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्लास्टिक पोल्यूटर कंट्री कौन है? यूएसए। यूएसए विश्व में सबसे ज़्यादा प्लास्टिक पोल्यूशन क्रिएट करता है। लगभग 17 परसेंट प्लास्टिक पोल्यूशन वर्ल्ड की 4 परसेंट पॉपुलेशन द्वारा की जाती है। यूएसए टॉप करता है। इंडिया की रैंकिंग क्या है? तो फिफ्टींथ प्लेस पे है, क्योंकि प्लास्टिक पोल्यूशन जो होता है उसको पर कैपिटा पोल्यूशन के आधार पर देखा जाता है, जिसमें इंडिया की रैंक है फिफ्टींथ, यूएसए ने टॉप किया है। देखिए चाइना ई वेस्ट पोल्यूशन में टॉप पे है, वहीं यूएसए प्लास्टिक पोल्यूशन में टॉप पे है।
इसके अलावा बात करें तो कुछ दिन पहले ही इंडिया ने अनाउंस किया है कि वो यूएसए से कितना 11,000 यूएसए से 11,000 cold weather clothing system purchase करेगा। ये भी इंडिया यूएसए से ही करेगा। तो आप देखिएगा प्लास्टिक पॉल्यूटर और 11,000 cold weather clothing system USA से परचेज किए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली अपने कस्टमर्स को डिजिटल सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए किसके द्वारा आईबीएम इंटरनेशनल बिजनेस मशीन के साथ पार्टनरशिप की गई है? तो recently IOCL Indian Oil Corporation Limited द्वारा आईबीएम के साथ पार्टनरशिप की गई है, जो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के कस्टमर्स होंगे उनको डिजिटल सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए। आईओसीएल ने एक ऐप लॉन्च किया था, ई पिक। ई पिक एक मोबाइल ऐप था। इस मोबाइल ऐप पर अब आईओसीएल की सभी सर्विसेज की जानकारी अवेलेबल होगी। इसके लिए इंटरनेशनल बिजनेस मशीन के साथ पार्टनरशिप की गई है आईओसीएल के द्वारा। आईओसीएल की बात करें तो 1959 में इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है। वर्तमान में इसके सीएमडी कौन है? श्रीकांत माधव वैद्य। आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। रिसेंटली इंडिया और किस कंट्री के बीच में जो टू प्लस टू डायलॉग हुआ था उसमें बी का एग्रीमेंट साइन किया गया है। तो कुछ समय पहले ही, दो तीन दिन पहले ही इंडिया और यूएसए के बीच में, किसके बीच में? इंडिया और यूएसए के बीच में टू प्लस टू डायलॉग हुआ था। उस दौरान बी का एग्रीमेंट साइन किया गया है। बी का या फिर बेका, इसका फुल फॉर्म आप नोट कर लीजिए, basic exchange and cooperation agreement recently India और यूएसए के बीच में साइन किया गया है। टू प्लस टू डायलॉग ये इंडिया, जापान, फ्रांस, ऑस्ट्रेलिया जैसी कंट्रीज के साथ भी करता है, लेकिन आपको याद रखना है कि बीका एग्रीमेंट सिर्फ यूएसए के साथ किया गया है। रिसेंटली जो इंडिया और यूएसए के बीच में टू प्लस टू डायलॉग हुआ था, इसमें फाइव एग्रीमेंट पर हस्ताक्षर किए गए, साइन हुए हैं। ये टू प्लस टू मतलब देखिए इसमें डिफेंस मिनिस्टर और फॉरेन मिनिस्टर पार्टिसिपेट करते हैं। तो इंडिया के डिफेंस और फॉरेन मिनिस्टर तो आपको पता है। अमेरिका के डिफेंस सेक्रेटरी कौन है? तो मार्क टी एस्पर। कौन? मार्क टी एस्पर अमेरिका के डिफेंस सेक्रेटरी हैं। वहीं अमेरिका के फॉरेन सेक्रेटरी कौन है? माइक पॉम्पियो। तो इन दोनों नामों को याद रखिएगा। तो बीका एग्रीमेंट इंडिया और यूएसए के बीच में। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है। I hope कि आप इन दोनों का जवाब दे पाएंगे। जल्दी ही मिलते हैं आपसे भी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय एंड जय हिंद।